तो Filmora आपके लिए लेकर आया Filmora Achievement प्रोग्राम, जिसके अंदर आप अपनी क्रिएटिव स्किल्स को दिखाकर, क्रिएटिव एडिटिंग स्किल्स को दिखाकर जीत सकते हैं ढेरों इनाम। तो सिंपली आपने इसे पार्टिसिपेट करना है और उसके लिए आपको कुछ फॉलो स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। तो सिंपली डिस्क्रिप्शन में या पिन कमेंट में जो लिंक दिया गया है सिंपली उस पर टैप करना है और आप कुछ इस तरह के वेब पेज पर डिलीवर हो जाएगा। यहाँ पर आपने रजिस्टर करना है एक न्यू Wondershare अकाउंट, यानी आपने पार्टिसिपेट करना है ईमेल साइनअप कॉन्टेस्ट के अंदर और एक न्यू अकाउंट बनाना है Wondershare, और आप जिस मौका जीत सकते हैं fifty dollar Amazon gift card जीतने का। साइन अप करने के बाद आपने सिंपली सेकंड लिंक पर टैप करना है, आप कुछ इस तरह के वेब पेज के ऊपर जो है ट्रांसफर हो जाएंगे। तो पहला आपका क्या है, what is Filmora achievement program, जहाँ बताया कि Filmora Achievement प्रोग्राम होता क्या है। सेकंड, आपके पास यहाँ Filmora 12.5.5 या उससे ऊपर का वर्जन होना चाहिए। तो सिंपली आपने Filmora को ओपन करना है, हेल्प में जाना है और यहाँ पर चेक फॉर अपडेट करना है और अपने Filmora को यहाँ पर अपडेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ढेर सारे टास्क दिए जाएंगे और जिससे उस टास्क को आप पूरा करेंगे वहाँ वहाँ आपको जो है एक गिफ्ट मिलेगा रिडीम करने के लिए, और उस गिफ्ट में आपको कुछ भी मिल सकता है। लाइक अगर आप पहला टास्क पूरा करते हैं लाइक प्रैक्टिस स्क्वाड, तो आपने क्या करना है, इसमें सिंपली एक Wondershare अकाउंट बनाना है और अपने एक सर्वे को कंप्लीट करना है, 5 क्वेश्चन सर्वे को कंप्लीट करना है और आप जीत पाएंगे Filmora का 3 trial day version. Second comment, जैसे आप सेकंड टास्क पूरा करते हैं आपको मिलेगा 5000 कैरेक्टर का टेक्स्ट टू स्पीच ऑप्शन। तो सिंपली Filmora में ओपन जान ओपन करना है, अपने साइन इन करना है और अपने जाना है एक्शन सेंटर के अंदर। यहाँ पर आपको मिलेगा अचीवमेंट, और अचीवमेंट यहाँ आपको बैजेस देखने को मिल जाएंगे। हर बैज को जो है रिडीम अर्न करने के लिए आपको कोई ना कोई टास्क करना पड़ेगा। सिंपली उनको टास्क को पूरा कीजिए और फिर आपको जो है रिवार्ड मिलेंगे आपके माई रिवार्ड सेक्शन के अंदर, जहां से आप उन्हें रिडीम कर पाएंगे। तो जल्द से जल्द पार्टिसिपेट कीजिए Filmora Achievement प्रोग्राम में, पार्टिसिपेट होना और अपने टास्क को पूरा कीजिए और जीतिए Filmora से ढेर सारे इनाम।
तो सर हम टाइमलाइन के ऊपर एक वीडियो लेंगे और हमारा जो करैक्टर है जो यहाँ पर जो है डांस कर रहा है। तो सिंपली अपने लेयर की दो कॉपीज क्रिएट करनी है यहाँ पर, एक लेयर ऊपर एक लेयर नीचे। तो अभी जो टेक्स्ट लाइन जो इफेक्ट हम अपने ह्यूमन के ऊपर लगाने वाले हैं, यानी हमारा जो वीडियो में जो है करैक्टर मूव कर रहा है, तो सिंपली ऊपर लेयर पर डबल क्लिक करना है और जाना है ए आई टूल्स के अंदर और यहाँ से हम चूज़ करेंगे ए आई पोर्ट्रेट। तो ये क्या कर रहा है, आपकी जो वीडियो का बैकग्राउंड है वो यहाँ पर क्लियर कर देगा। तो अगर मैं नीचे लेयर को हाइड करता हूँ तो आप देखेंगे ऊपर वाली वीडियो का जो है बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। अगर आप यहाँ पर आउटलाइन इफेक्ट किसी ऑब्जेक्ट के पीछे लगाना चाहते हैं, लाइक कोई कार या बिल्डिंग, तो आपको स्मार्ट कटआउट पे क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक है तो स्मार्ट कटआउट पे क्लिक करेंगे और अपने ह्यूमन या अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर जो ड्रॉ कर लेना है और आपको एक इस तरह सा कलर में दिखा देगा कि आपका जो ह्यूमन है वो ट्रैक हो चुका है या एडजस्ट हो चुका है। सिंपली क्लिक करना है स्टार्ट पर और आपका जो यहाँ पर ट्रैकिंग जो है स्टार्ट हो जाएगी। तो ये प्रोसेस आपने तब करना है जब आप अपनी किसी ऑब्जेक्ट के पीछे आउटलाइन इफेक्ट क्रिएट करने वाले हैं। यहाँ आपको सिर्फ शो कर रहा हूँ कि कैसे स्मार्ट कटआउट का यूज़ किया जाता है। सेव पे क्लिक करेंगे तो फिलहाल हमारा जो यहाँ पर ह्यूमन है तो यहाँ पर मैं स्मार्ट कटआउट को जो है नहीं करूँगा, मैं इसको यहाँ पर डिसेबल करूँगा और यहाँ हम लेंगे अपना ए आई पोर्ट्रेट, ये हमारा काम अच्छे से कर देगा। एंड सिंपली क्लिक करना है ओके के ऊपर।
अब हमें टाइटल्स पे जाना है और यहाँ हम लेंगे एक डिफ़ॉल्ट टाइटल। तो डिफ़ॉल्ट टाइटल को अपने उठाना है और अपनी वीडियोस के ऊपर रख देना है। इसकी लेंथ आपने अपनी वीडियोस के अकॉर्डिंग रखनी है। और डबल क्लिक करना है टेक्स्ट पर और यहाँ पर आप कोई भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लाइक इसको रीनेम करूँगा और लिखूँगा dance like, dance like. Simply advance पे जाएंगे और यहाँ से हम एक और टेक्स्ट लेयर को क्लिक करेंगे, चूज़ करेंगे क्विक टेक्स्ट और यहाँ अपना सेकंड टेक्स्ट लिख सकते हो। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ pro, P R O pro. Size जो मैं यहाँ पर इंक्रीज़ कर रहा हूँ कुछ इस तरह से, और डांस लाइक का जो शर्ट है उसका भी हम साइज यहाँ पर इंक्रीज़ कर देंगे। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग करना है। फिलहाल मैं वही बोल्ड टेक्स्ट लेंगे ताकि हमारा आउटलाइन इफेक्ट अच्छा दिखे। तो मैं यहाँ पर चूज़ करूँगा मॉन्स्टेरेट एक्स्ट्रा ब्लोट फॉन्ट। आप कोई भी फ़ॉन्ट डाउनलोड कर सकते हैं, उसका नाम लिखे गूगल के ऊपर। और यहाँ प्रो को भी हम लिखेंगे मॉन्स्टेरेट प्रो, फॉन्ट स्टाइल देंगे यहाँ पर भी। एंड सिंपली यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक कर देना आपने। सॉरी, हम जाएंगे एनिमेशन के ऊपर और यहाँ से आप दोनों लेयर पे कोई ना कोई एक एनिमेशन दे दें। तो मैं टाइपराइटर एनिमेशन ले रहा हूँ दोनों लेयर्स के ऊपर। और आउट पे जाएंगे और आउट में भी हम जो टाइपराइटर एनिमेशन देंगे दोनों लेयर्स के ऊपर। इनका इन और आउट अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आपको ठीक लगे। सिंपली करना है अप्लाई पे क्लिक। अभी हम क्या करें, हमें अपने इसी टेक्स्ट लेयर की एक और कॉपी बनाएंगे और उसे हम टॉप लेयर के ऊपर रखेंगे। टॉप लेयर पर हम डबल क्लिक करेंगे और जाएंगे टेक्स्ट के अंदर और जाएंगे एडवांस के अंदर। तो हम पहली लेयर वन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से फिल ऑप्शन को जो है रिमूव कर देंगे। फिर यहाँ से आउटलाइन को अनेबल करेंगे। ध्यान रखना जो कलर आपके टेक्स्ट का है उसी कलर की आउटलाइन आपने यहाँ पर लेनी है। हमारा वाइट कलर का टेक्स्ट है तो हम वाइट कलर की आउटलाइन यहाँ पर ले रहे हैं। और थिकनेस हम लिख रहे हैं एकदम पतली, तो हम यहाँ थिकनेस को अराउंड लिखेंगे टू। तो यहाँ पर एट है तो हम यहाँ पर टू कर देंगे वैल्यू को। एंड सेम सेटिंग अपने नेक्स्ट लेयर पे भी करना है, तो इस डांस लाइक पे भी जाएंगे, फिल को ऑफ करेंगे यहाँ पर, यहाँ से नीचे जाएंगे और आउटलाइन को अनेबल कर देंगे। आउटलाइन का कलर हम चूज़ करेंगे वाइट और यहाँ से थिकनेस से दोबारा एट की जगह टू कर देंगे एंड यहाँ से इसे अप्लाई करेंगे। तो अगर हम अभी वीडियो को प्ले करते हैं तो आपको कोई भी इफेक्ट यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हमने क्या करना है, एडजस्ट करना है अभी। तो क्या करें, जिस लेयर पे हमने ए आई पोर्ट्रेट लगाया था हम उसको उठाकर सबसे टॉप वाली लेयर के ऊपर रख देंगे, सभी लेयर्स के ऊपर। तो आपने जो है आपकी सिंपल लेयर तो आपने कुछ इस तरह से एडजस्ट करना है, जबकि आउटलाइन इफेक्ट वाली लेयर है सिंपली उसको उठाना है और अपनी ए आई पोर्ट्रेट लेयर वाली वीडियो के ठीक उसके ऊपर, ठीक ऊपर रख देना है, ठीक ऊपर रख देंगे यहाँ पर। और अगर आप यहाँ प्ले करते हैं तो आपका जो इफेक्ट कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। तो सिंपली अपने सीक्वेंस पे रखना, आपने क्या करना है, अपनी बैकग्राउंड लेयर को नीचे रखना है, उसके बाद अपनी नॉर्मल टेक्स्ट लेयर को उसके ऊपर रखना है। फिर आपने जिस लेयर पे ए आई पोर्ट्रेट लगाया था या स्मार्ट कटआउट लगाया था उस लेयर वीडियो को रखना है और उसके ऊपर ठीक आउटलाइन टेक्स्ट वाली इफेक्ट लेयर को आपने रखना है, तभी आपको जो इफेक्ट यहाँ पर अच्छे से देखने को मिलेगा।
तो इसी सीक्वेंस में आपने जो है अपनी लेयर्स को रखना है। अब इसको और अच्छा बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हम लोग कुछ इफेक्ट ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम जाएंगे ऑडियो के ऊपर और यहाँ से एक अच्छी सी ऑडियो लेंगे जिसके अंदर काफ़ी सारे बीट्स आ रही हों, तो हमें बीट्स के ऊपर इफेक्ट चाहिए। तो यहाँ पर कोई भी एक सॉन्ग ले लेंगे और ऐड कर लेंगे। अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग अपनी लेंथ रखनी है अपने सॉन्ग की, और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट हो वहाँ से हम इसे डिलीट कर देना आपने। सिंपली हम जाएंगे इफेक्ट्स के अंदर और यहाँ से जाएंगे ऑडियो इफेक्ट्स और यहाँ से लेंगे ऑडियो ड्रिवन। तो यहाँ पर एक इफेक्ट है हमारा ऑडियो ड्रिवन एक्सपोजर। सिंपली इसको अप्लाई करना है आपने और अपनी वीडियो की सबसे टॉप लेयर के ऊपर आपने इसे रख देना है। तो इसे एकदम सबसे टॉप लेयर पर रखेंगे और इसकी लेंथ आपने अपने वीडियो के अकॉर्डिंग रखनी है। सेम हम और लेंगे ऑडियो ड्रिवन जूम लेवल और इसको भी एकदम टॉप पे रखेंगे। और अगर आप प्ले करेंगे तो आपकी जो बीट के साथ है एक्सपोजर और जूम लेवल आपका चेंज होता रहेगा बीट के अकॉर्डिंग, वो एक अच्छा सा इफेक्ट देगा आपको।